नमस्ते, आप सभी का स्वागत है Sunny Ka Zayka में। आज हम बनाएँगे स्वीट कॉर्न सूप, जो कि बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही tasty बनता है और ये हर किसी को भी बहुत ही पसंद आता है और कोई भी सीज़न में इसे बनाया जा सकता है। अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आए तो आप उसे लाइक शेयर करें और हमारे चैनल को भी ज़रूर से सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन ज़रूर दबाएँ ताकि हमारे नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए अब हम soup बनाना शुरू करते हैं।
यहाँ पे देखिए हमने आधा कप हमने स्वीट कॉर्न लिया है। यहाँ पे हमने फ्रेश लिया है। अगर आपके पास में फ्रेश नहीं है तो आप फ्रोज़न भी यूज़ कर सकते हैं। थोड़ा इसमें पानी डालेंगे मिक्सर जार में और इसको हम अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। इसका हमें फ़ाइन पेस्ट बनाना है। तो ये देखिए ये हमारा एकदम अच्छे से ग्राइंड हो चुका है, बिल्कुल इस तरह का लगेगा ये। अब चलिए एक पैन लेंगे, उसमें हम एक चम्मच मक्खन लेंगे और उसमें हम डाल देंगे लहसुन, जिसको हमने बारीक बारीक करके काट लिया था। चार पांच कलियाँ मैंने ली है यहाँ पे। आप अगर नहीं पसंद है तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। ये आधा कप फ्रेश कॉर्न है, इसको हमने लिया है, उसमें डाल देंगे हम और इसको हम अच्छे से सौटे कर लेंगे। अगर आपके पास में ये फ्रेश नहीं है तो फ्रोज़न भी आप यहाँ पे आराम से इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसमें हम आधा कप हमने बारीक कटा हुआ गाजर डाला है, आधा कप बारीक कटा हुआ बीन्स हमने लिया है यहाँ पे और आधा कप हमने शिमला मिर्च हरी वाली ली है। इन सबको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और थोड़ा सा हम इसको पकाएंगे। अब इसमें हम जो हमने जो पेस्ट बनाया था स्वीट कॉर्न का, वो इसमें ऐड कर देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स ये बहुत ही मज़ेदार और tasty soup बनने वाला है। अब इसमें हम ऐड कर देंगे तीन कप पानी और इन सबको हम अच्छे से मिला के थोड़ा देर हम इसको पकने के लिए छोड़ देंगे। अब इसमें हम ऐड करेंगे नमक स्वाद अनुसार और इसमें नींबू का रस हमने डाल देंगे छोटे दो चम्मच और इसमें थोड़ा हम डाल देंगे काली मिर्च पाउडर। तो फ्रेंड्स ये बहुत ही गज़ब का soup बनता है, बहुत ही tasty होता है और हर किसी को बहुत ही पसंद आता है। अब एक कटोरी में हमने एक चम्मच कॉर्नफ्लोर लिया था, उसमें दो चम्मच पानी मिला के इसका स्लरी बनाया है, वो इसमें ऐड कर देंगे ताकि हमारा जो soup है उसमें थोड़ी थिकनेस आ जाए। तो फ्रेंड्स आप इसमें चाहें तो आप अपने मनपसंद सब्जियां और भी इसमें ऐड कर सकते हैं। अब इसमें थोड़ा सा बटर और डाल देंगे ताकि इसका जायका और भी बढ़ जाए। अगर आप न चाहें तो इसे अवॉइड भी कर सकते हैं, स्किप भी कर सकते हैं। अब इसको हम दो चार मिनट के लिए पकाएंगे। तो ये देखिए हमारा soup जो है वो पक के तैयार हो गया है, क्योंकि सब्ज़ी हमने बहुत बारीक काटी है तो बहुत जल्दी से पक जाती है। तो चलिए अब इसको सर्विंग बोल में हम इसको डाल देते हैं, सर्व कर देते हैं। तो ये देखिए हमारा soup कितना yummy है, कितना कलरफुल लग रहा है ना। तो आप इसको कभी भी बना सकते हैं, हर मौसम में इसको बनाया जा सकता है। तो ये देखिए ये हमारा soup जो है बहुत ही tasty और yummy बन के रेडी हो गया है। तो आप भी इसे ज़रूर बनाएं और हमें भी बताएं कि ये आपको कैसा लगा।